क्या आपने देखा है कि ऑनलाइन पेमेंट करते वर आपका URL HTTP से HTTPS में बदल जाता है शायद आप में से बहुत लोगों ने देखा होगा तो दोस्तों आज इस वीडियो में आप से इसी से इसी के बारे में बात करने वाला हूं तो sit back, relax and I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सेखने को मिलेगा HTTP की full form है Hyper Tech Transfer Protocol HTTP कुछ set of rules हैं जिनकी help से हम अपने data को web server और अपने computer के बीच में exchange करते हैं चलिए इसे और clearly समझता है मान लीजे आपने एक essay लिखा या article लिखा ये एक normal text है बट इसमें और hypertext में क्या difference है Hypertext एक series of text documents है जो एक दूसरे से connected है वाया hyperlink for example आपने google पे एक article search किया तो आपको search results में कुछ text दिखा उन text पे click करने पर आप एक और नया page खुलावा पाएंगे तो ये हुआ हमारा hypertext तो http मैं आपको दोस्तों फिर से बता दूँ http कुछ set of rules है जिसकी मदद से हम web server से हमारे web browser में data load कर सकते हैं और site को देख सकते हैं और उसमें मौजूद hyperlink को open कर सकते हैं पर जो http है न वो इतना secure नहीं है वो इसलिए क्यूंकि दोस्तों http में data एक plain text की तरह transfer होता है और मालीजे अगर कोई hacker इस exchange के वक्त बीच में से data packet को चुरा ले तो आपकी privacy leak हो सकती है और वो भी बड़े ही आराम से तो दोस्तों hacker बड़े ही आराम से आपकी user ID और password को जान सकता है यहां तक कि अगर आप payment करते हैं किसी http site पे तो वो बिलकुल न करें क्योंकि वो hacker आसानी से आपके card number और expiry date की details जान सकता है तो इसी से बचने के लिए introduce हुआ HTTPS यहां S का क्या मतलब है? यहां S का मतलब है secure दोस्तों HTTPS में क्या होता है? जो आपका data exchange होता है वो web server से web browser के बीच completely encrypted form में होता है जिससे अगर कोई hacker बीच में से data packets को capture भी करता है तो उसे data encrypted होने के कारण कोई पायदा नहीं होता तो अगर आप एक website honor है तो SSL certificate यानि secure sockets layer अपने web server पे जरूर से install कर ले SSL क्या है? आप सोच रहे होंगे SSL क्या है? SSL एक standard technology है जो web server और web browser के बीच एक encrypted layer को establish करती है मतलब एक माइने में HTTPS को establish करती है जिससे उस websites के customers का data secure form में transfer होता है तो अगर आप देखें सभी leading websites HTTPS को use करती है जैसे Amazon, PTM, Flipkart वगेरा वगेरा इन सभी sites के URL के पीछे आप एक ताले का निशान पाएंगे और वहाँ लिखा हुआ होगा secure तो अगर आप ऐसी sites में payment करते हैं तो बिल्कुल भी चिंता ना करिए क्योंकि आपकी details एक encrypted form में transfer हो रही है तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे like जरूर करें और हाँ अगर आपके कोई query है अभी भी आपके दिमाग में कोई query है तो इसे comment box में लिखना न भूले और चैनल को जरूर से subscribe करें ताकि आप इस तरह की tech and informative videos को miss न कर पाए तो मिलते हैं एक नए वीडियो में कुछ नए information के साथ तब तक के लिए goodbye